नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु आपका स्वागत करता हूं stetaspirant Deepanshu Dixit में। देखिए, सभी लोग जो उत्तर प्रदेश से हैं या किसी अदर स्टेट से हैं वो सभी DSSSB PRT 2024 का इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये वैकेंसी आपको मिड ऑफ फरवरी में देखने को मिल सकती है। मिड फरवरी का मतलब है कि आपको 15 फरवरी या 20 फरवरी के आसपास आपको ये वैकेंसी देखने को मिल सकती है। इसके रिगार्डिंग एक क्वेश्चन ये आया है, एक क्वेश्चन ये आया है कि time management को लेकर है कि time management कैसे करें या किस सब्जेक्ट को कितना टाइम दें, ये कन्फ्यूजन है सभी लोगों के बीच में या अधिकतर लोगों के बीच में ये कन्फ्यूजन है। तो देखिए, जो उत्तर प्रदेश से हैं और उत्तर प्रदेश में आई हुई है कांस्टेबल की वैकेंसी, तो उनके लिए थोड़ा इजी टास्क हो जाएगा कि कांस्टेबल की वैकेंसी और इसके साथ कैसे कॉम्बिनेशन बैठाएं। सपोज that कि आप कोई भी, चाहे कांस्टेबल की वैकेंसी तैयारी कर रहा है या नहीं कर रहा है या किसी भी स्टेट से है, वो 10 आवर स्टडी करना चाह रहा है या स्टडी करता है, तो इसको कैसे मैनेज करें। देखिए, जो ये 10 घंटे हैं आप जो भी time management कर रहे हैं उसको डिवाइड करिए कि हर सब्जेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है या कितने मार्क्स का आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग डिवाइड करेंगे। तो आपको जैसे पता ही है कि पार्ट ए है और पार्ट बी है। तो देखो, पार्ट ए आपका 100 मार्क्स का है और पार्ट बी भी आपका 100 मार्क्स का। तो ये अकेले एक सब्जेक्ट गेन कर रहा है आपका 100 मार्क्स, और इसमें 5 सब्जेक्ट होते हैं, 5 सब्जेक्ट गेन पकड़ रहे हैं आपके 100 मार्क्स। तो आपको ये तो श्योर है कि आपको लगभग 50% टाइम इसमें देना है पार्ट बी में। तो यानी 4 से 5 घंटे आपको पार्ट बी को देना है अपना जितना भी टाइम पढ़, पढ़ रहा है। जैसे मान लीजिए आप 6 घंटे पढ़ रहे हैं तो 6 घंटे में 50% हो गया, 3 घंटे लगभग आपको पार्ट बी को देने हैं और बाकी 3 घंटे आपको पार्ट ए को देने हैं। मतलब 2 से 3 घंटे पार्ट बी को, दो और बाकी 3 से 4 घंटे आपको पार्ट ए में देने। मतलब जितना भी आप 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे, 10 घंटे, 12 घंटे जितना भी पढ़ रहे हैं उसमें पार्ट ए को आपको 50% टाइम देना है और 50% टाइम देना है आपको पार्ट ए में। तो ये चीज़ तो हो गई। अब पार्ट ए को कैसे मैनेज करें? पार्ट बी में आपने समझ लिया जैसे 10 घंटे पढ़े तो पार्ट बी में आपने दे लिया कि आप 4 से 5 घंटे देंगे। पार्ट ए में कितने सब्जेक्ट हैं ये देखेंगे पहले। देखिए, पार्ट ए में आपका आता है इंग्लिश, फिर आपकी आती है हिंदी, फिर आता है आपका मैथ, फिर रीजनिंग, फिर जीएस और जीके। तो आप क्या करिए, जैसे सपोज that चार, तीन से 4 घंटे, मतलब पार्ट बी में आपने दे दिया 4 घंटे दे दिया, तो आपके पास यहाँ से रेस्ट टाइम में कितना बचा हुआ है, 6 आवर्स अभी बचे हुए हैं, इसको डिवाइड करना है। तो आप जैसे सपोज that किसी की इंग्लिश वीक है तो क्या करेगा वो 1 घंटे इंग्लिश को दे देगा, और हिंदी में क्या करेगा 45 मिनट आप हिंदी को दे दीजिए।
मैथ्स में क्या करिए, मैथ्स रीजनिंग, मैथ्स में आप लगभग डेढ़ से दो घंटे दे दीजिए मैथ्स को। अब रीजनिंग में क्या है, जैसे सपोज that किसी का सब्जेक्ट कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्योंकि रीजनिंग क्या है, आप क्वेश्चन करते जाएंगे, क्वेश्चन करने के साथ साथ ही आपकी चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप एक घंटा रीजनिंग को दे दीजिए। अब बात करते हैं जीएस की। देखिए जीएस में क्या है कि बहुत बड़ा सिलेबस है और सभी लोग सब कुछ कवर नहीं कर सकते। हाँ, कुछ लोग कर सकते हैं, ब्रिलियंट लोग होते हैं, कर लेते हैं, लेकिन सभी लोग सब कुछ कवर करने की कोशिश करेंगे तो आप ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी तो नहीं लेके आ पाएंगे। तो लगभग आप यहाँ से दस बारह पंद्रह नंबर भी लेके आ रहे हैं तो आप अच्छा खासा स्कोर कर ले जाएंगे। तो आप एक घंटा डेली रीजनिंग को दीजिए। अब ये जो आपने ये एक घंटा पैंतालीस मिनट, दो घंटे, एक घंटे और एक घंटे इसमें जो दिए हैं, इसमें पढ़ना क्या है कि कंटेंट पढ़ना है कि आपको प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे अच्छा ये है कि जैसे इंग्लिश में आप बात करें तो अगर मान लीजिए आपकी इंग्लिश अच्छी है और हिंदी वीक है तो आप हिंदी को आप एक घंटा दे दीजिए और इंग्लिश को 45 मिनट दे दीजिए। आपकी इंग्लिश वीक है तो आप इंग्लिश को एक घंटा दे दीजिए, हिंदी अच्छी तो हिंदी को 45 मिनट दे दीजिए। इसमें आपको करना ये है कि आपको एक टॉपिक पढ़ना है डेली, एक टॉपिक के बाद प्लस आपको पंद्रह से बीस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, जो भी आप टाइम बचता है एडजस्ट करके इसकी प्रैक्टिस करनी है। सेम चीज़ की प्रैक्टिस आपको करनी है। सेम चीज़ यही है, आपकी अगर हिंदी अच्छी है तो आप एक टॉपिक लगभग तीस मिनट पैंतीस मिनट में आप पढ़ सकते हैं। तो एक टॉपिक आप यहाँ से पढ़ेंगे और उसके बाद उसी की आप प्रैक्टिस करेंगे, पंद्रह बीस मिनट जो भी मिलता है आपको एक प्रैक्टिस कर लेंगे। अब मैथ्स की बात करें तो आपको एक घंटे कंटेंट पढ़ना है, फिर उसके बाद प्लस एक घंटे सेम चीज़ की आपको प्रैक्टिस करनी है, इसी चीज़ की आपको प्रैक्टिस करनी है। रीजनिंग में आपको क्वेश्चंस लगाने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं Dsssb के या किसी के भी। अब ये क्वेश्चंस कहाँ से लगाएंगे, प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे, अभी इस वीडियो में इस पर भी हम बात करेंगे। और जीएस में क्या करना है आपको, सेम वही पैटर्न, आपको लगभग 40 टू 45 मिनट्स आपको कंटेंट पढ़ना है, फिर उसके बाद इसी के क्वेश्चंस लगाने हैं। अब ये क्वेश्चंस आप कहाँ से लगा सकते हैं, क्वेश्चंस के लिए आप देखिए, क्वेश्चंस के लिए आप टेक्स्ट बुक का यूज़ कर सकते हैं, आप किसी भी बुक का यूज़ कर सकते हैं जो ऑफलाइन मार्केट में मिलती है, आप ऑनलाइन गूगल से Dsssb के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस निकाल सकते हैं, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जो बेस्ट चीज़ है, आप टेक्स्ट बुक से कर लीजिए या किसी बुक से कर लीजिए। आप ऐसे निकालेंगे परेशान होंगे, ये चीज़ आपको सेम सब कुछ टेक्स्ट बुक में आपको मिल जाएगी। कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, हम यूज़ करते हैं तो हम बता रहे हैं आपको। ये हो गया आपका पार्ट ए का कि आपको पार्ट ए कैसे प्रिपेयर करना है। अगर बात करें कि पार्ट बी को, जिसमें कि आपका हंड्रेड मार्क्स आता है, तो हंड्रेड मार्क्स को कैसे कवर करना है, तो पार्ट बी के लिए क्या है, पार्ट बी के लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप जैसे मान लीजिए आपने कोई बैच ले रखा है तो आप बैच से क्लास कंप्लीट करेंगे। क्लास कंप्लीट करने के बाद आप सेम टॉपिक पे आप प्रैक्टिस करेंगे। अब प्रैक्टिस वही सेम चीज़ टेक्स्ट बुक से करिए प्रैक्टिस, या एक बुक मैंने बताई थी कि आप सरोहा पब्लिकेशन की बुक आती है, किसकी? सरोहा पब्लिकेशन की बुक आती है, इसमें नाइन थाउजेंड क्वेश्चंस हैं, आप यहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन आप यहाँ से नहीं करना चाहते हैं तो आपको topic wise, chapter wise, mini mock test, full mock test सारे आपको टेक्स्ट बुक पे मिल जाएंगे। टेक्स्ट बुक अच्छा प्लेटफॉर्म है, आप यहाँ से कर सकते हैं। कोई पेड प्रमोशन मैं फिर से कह रहा हूँ नहीं है, मैं यूज़ करता हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब आपको टाइम मैनेज कैसे करना है, जैसे आपने चार से पाँच घंटे आप पार्ट बी को दे रहे हैं, अब पार्ट ए के लिए कैसा, पार्ट ए के लिए जो सब्जेक्ट है इनको आप कैसे मैनेज करेंगे? तो देखिए पार्ट बी आप एक साथ चार पाँच घंटे मत पढ़िए। आप क्या कर सकते हैं कि आप किसी टॉपिक से स्टार्ट कर सकते हैं। सपोज that आपने इंग्लिश से स्टार्ट किया, हिंदी से स्टार्ट किया, तो आप जैसे ही हिंदी ख़त्म करेंगे, हिंदी को ख़त्म करने के बाद आप कुछ कंटेंट इसका पढ़ लेंगे पार्ट बी का। फिर आप एक से डेढ़ घंटा पढ़ने के बाद आप थोड़ा रेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद आप कोई एक सब्जेक्ट इधर से पढ़ लेंगे इंग्लिश का, फिर उसके बाद आप फिर एक से डेढ़ घंटा इसका पढ़ लीजिए पार्ट बी का, लगभग एक डेढ़ घंटा आपने यहाँ पढ़ लिया, एक से डेढ़, डेढ़ से एक घंटा, फिर एक से डेढ़ घंटा आपने यहाँ पढ़ लिया पार्ट बी का, फिर आपने कोई मैथ्स उठाया, मैथ्स आपने पढ़ लिया, तो आप फिर यहाँ पे ब्रेक लीजिए, फिर एक डेढ़ घंटा पढ़ लीजिए यहाँ पे। इसी तरह से आप करके दोनों सब्जेक्ट पढ़ लेंगे और आप बोर भी नहीं होंगे। कुछ इस तरह से आप अपनी स्ट्रेटजी, अपना time management कर सकते हैं। ये कोई आइडियल नहीं है जो चीज़ मैंने बताया कि यही चीज़ फॉलो की जाए या यही सही है। आप अपने पॉजिटिव, अपने निगेटिव के अनुसार जो आपका पॉजिटिव्स हैं, जो आपके निगेटिव्स हैं, जो आपकी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर कर सकते हैं, जो आपके वीक पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर कर सकते हैं। ये एक, एक मोटा रफ रफ आइडिया आपको दिया है। इसके अलावा आपको पार्ट बी में, सॉरी पार्ट ए में एक टॉपिक है जीएस। जीएस के लिए हम एक चीज़ कर सकते हैं कि मैंने कहीं से कहीं से लगभग पच्चीस टॉपिक सेलेक्ट किए हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पच्चीस टॉपिक हैं पार्ट बी में जीएस, पार्ट ए में जीएस के लिए। जीएस के लिए लगभग पच्चीस टॉपिक हमने सेलेक्ट किसी यूट्यूब चैनल पर देखे थे, वहाँ से मैंने देखा है कि ये ये पच्चीस टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट है। तो वो आपको पच्चीस टॉपिक अगर जाने तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस पर हम वीडियो बना देंगे कि आपके कौन से टॉपिक जीएस जीके में इंपॉर्टेंट, आप वो पढ़ लीजिए, उससे क्वेश्चंस आते हैं। आप जब उन टॉपिक्स को पढ़ लेंगे उसके बाद आप क्वेश्चन लगाने जाएंगे, आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट तो आप कमेंट करिएगा, हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे।